हलो फ्रेंड्स नमस्कार आपका स्वागत है आपके परिवाद इस टेड़ी टेगनी में दोस्तों कैसे आप लोग उमीद है कि अच्छे होंगे और अपनी त्यारी अच्छे से कर रहे होंगे दोस्तों यह वीडियो कल आने वाले थी लेकिन वीडियो आज आएगी इसके के लिए आवसे कुप करना है साम अगरी बिदिया टी अलम यो अभिरुतिया तो दोस्तों अगर हम एक्जाम के पैटन आप भी उसे देखे जो टापिक बहुत थोड़ा से इंपोर्टेंट ज्यादा इंपोर्टेंट नहीं है तो हम बहुत ज्यादा चीजे नहीं तो आज के टापिक में हम डिसकेशन करेंगे बस थोड़ा सा जो है जो जो इंपोर्टेंट जीजे हैं बस उसी को डिसकेशन करेंगे नहीं तो अगर ऐसे नार्मली इस टापिक को डिसकेशन करेंगे तो बहुत लंबा पड़ जाएगा ठीके दोस्तों तो इसको हम बस इतन द्रिष्टि बादित छात्रों के लिए परिच्छा बिधिया मतला द्रिष्टि बादि छात्र जो हमारे हैं आपको यह नहीं पताना पड़ेगा कि द्रिष्टि बादि छात्र कौन से होते हैं तो जो द्रिष्टि बादि छात्र हैं उनके लिए कौन-कौन सी परिच्छा बि बलक से बिल्एकल नहीं देख सकता है कोई बच्चा कार्च क्या जाएगा अब देखेए द्रिस्ट बादिगद बच्चों के लिए परिष्ञाई कान कान सी हो सकती है उसकता उनका लिखित्परिछण भी अगर बच्चा थोड़ा दिख रहा है हो सकता कुछ लेंज लगाने से बच्चे को दिखना ठीक ठाक लग जाए तो बच्चों को लिखित-परिछण करा दिया जाएगा अगर बच्चा बोल सकता है अगर बच्चे प्रयोग कर सकता है तो बालक से कैसा प्रयायोगिक परिच्छन ले लिया जाएगा यहां तक आप लोग समझ गे कौँसा हो जाएगा नमबर एक हमारा हो जाएगा लिखित परिच्छन नमबर दो मौखिक परिच्छन और नमबर तीन हमारा क्या हो जाएगा प्रायोग परिच्छण, तीन परिच्छण हम कर सकते हैं बच्चों का, क्योंकि हर एक बच्चे की जो हमारा आई विजन होत, मुलब देखने की छमता होती है, अलग अलग क्योंकि दृष्ट बादित बच्चे हैं, समान बच्चे नहीं हैं, तो जो बच्चा जिसके लिए comfortable ह है, उसको उस हिसाब से उसका परिच्छा हम करवाएंगे, यहां तक आप लोग समझ गए, कि दृष्ट बादित बच्चों का परिच्छा किस प्रकार से करवाएंगे, अब चलिए, आगे देखते हैं, अब देखिए, उनकी देखिए, यहां पर है क्या, उनकी सुविधा क अनुसार, उनकी परिच्छा का प्रारूफ हम बना सकते हैं, कि बच्चा जिस हिसाब से समझ रहा है, जिस हिसाब से बच्चा एक्जाम कर पाएगा, उनही के अनुसार से हम उनका पेपर तयार करते हैं, अब पेपर तयार करने के देखिए, कौन कौन से तरीके हैं, देख एक वमारे कायों उसे तरीके है पहला देखिए समय क्या है कि बच्छों कण नीजर्श ब्रेल प्रस्नपत्र कर अगर एग tavali प्रस्न पत्र तयार करेंगे तो ब्रेइल में आपकेant ही तो नहें चुक्त्र evacue न घुर्ट प्रस्व। प्रेल प्रस्ण पत्र अगर आप तयार करेंगे तो बच्चा ब्रेल में उत्तर भी लिखेगा तो ब्रेल प्रस्ण पत्र और ब्रेल में उत्तर दूसरा देखिए कि अगर आप प्रिंट प्रस्ण पत्र तयार करेंगे तो बच्चा क्या होगा लेख किसे आयता से मतलब कोई ऐसा है जो उसको प्रिस्टेगा पढ़े बताएगा और उसका उत्तर कौन बताएगा दृष्टिबादीद न D Duva प्रिंट पत्र का मतलब हो गया कि जैसे एक सालवर मतलब जैसे कि ॐिक बच्चा बैठाए जाएगा फिर क्या होगा जो समान बच्चा होगा वो जो है कोश्चन को पढ़ेगा पढ़ करके द्रिश्चिबादित बच्चे को बताएगा यह कोश्चन हमारा है और वो द्रिश्चिबादित बच्चा उसका एंसर देगा और जो एंसर देगा वही एंसर जो उसक करेगा उसको लिखेगा तिसी को कहते हैं लेखक की सहायता से उत्तर समझ गए उम्मीद आप लोग आगे देखिए रिकार्डिड प्रस्नपत्र रिकार्ड उत्तर देना अब देखें कुछ प्रस्नपत्र क्या करें रिकार्ड कर लें उनका उत्तर रिकार्ड के नुसर देना आगे देखिए मावखीक परस्नपतर दयार करना और मावखीक उत्तर मावखीक मतलब उनका एसे साचातकार टाइप ले ले और प्रेल प्रसन पत्र में और बोडने में इत्तर देज़ा जाएगा और देखिए यहां तक वह गया अप आप जो है क्या कि बचे का अगर करेंगे तो बच्चे का परिश्चा लेने के बाद आप उसका मुल लैंकन करेंगे, बच्चा क्या सीख रहा है, किसी साब से सबस्ड़ भच्छा समझ रहा है तो अब देखिये जब आप द्रिश्च बाधित बच्चों का मुल लैंकन करेंगे तो उसमें कॉन किस-κιस करेंगें पढ़ने करेंग adviser लिखने में पढ़ने में समझने में तो उनको कुछ छूट दिया जाता है चूट क्या दिया जाता है जैसे माली जी यह व्लेल लिप से लिख अ कर रहा है मतलब ब्रेल लेखन कर रहा है तो ऑंद अ कि spot होते हैं जहांपर आपको मतलब मार करना होत थोड़ा sa mistake हो गई अब सको सई कर सकते हैं ऐसा हमारा क्या कर सकते हैं इसको हम क्या कर सकते हैं मतलब कोई भी चोटा मौटा mistake कर दे रहा है तो सको हम चोड़ सकते हैं आगे देखिए कि आगर माले यह आप उन्हें कोई question पूछा बच्चे से बड़ा question पूछा कि भारत के परवुख नदियों के नाम बताओ तो उसने छोटा सा उसका एंसर लिख दिया गंगा या मुना बरंपूत्र गोदा वरी दो-चार नदियों का नाम लिख दिया तो भी आप उसका सही मान जाएंगे घां इतने ही एंसर मतलब उसका मुल्यंकर आप सही करेंगे उसमें से आ तो दोस्तों ये सबी बातें ध्यान रखना चाहिए ठीक है कैसे मतलब कि बच्चा कर थोड़ा से कुछ मिस्टेक भी कर रहा है तो भी उसको थोड़ा सा नज़ा अंदाज करके वहाँ पर क्या करना चाहिए उनको समझाना चाहिए यह यह पूस्टेक आपने किया है यह पूस्टों अप लोग समझ गया होगे यह तक द्रिश्ट बादित बच्छात्रों का मुलेंकर करते समय कौन कौन सी बाते इंत्यान देनी योग होती है ठीक है अब देखिए आगे हम देख लेते हैं दोस्तों क्या है कि गंड़ती यह ब्रे क्या काते हैं दोस्तों गंड़ती यह ब्रेल कोड काते हैं अब देखिए इसे एन एबी दोस्तों यह थोड़ा इंपोर्टेंट है इसको देख लिजेगा एन एबी तथा एन आई वी अचनिये यूनिसेफ के तत्वधान में एक प्रियोजना के तहत भारती यह ब्रेल कोड अब देखिए जो यह कोड था मतलब यह गंती यह कोड दिजेगा यह कोशन यहां से पूछा जा सकता है कि किसे ने बना कर दिया था तो किस ने दिया था एन एवी तथा एन आई बी अचनिये यूनिसेफ के तत्वधान में एक प्रियोजना के तहत भारती अब्रेल कोड को त्यार किया था ठीक है इसको अब लोग ध्यानर किसके ताथ NAV और NIVH ने UNICEF के ततो है ठीक है भारती ये ब्रेल कोड को तैयर किया आप देखिए अमेरिकन ये जो कोड क्या था ये अमेरिकन नेमित कोड 1972 पर आधारित क्या था जो कोड हमारा बनाया गया भारत के लिए काई किसे भारत में जो गण इत को सीखने के लिए Code बनाया गया ओंअमेरिका में एक 7lt को उसी को में थोड़¢ सा परिवर्दन किया गया और परिवर्दन करने बाद नाइंटी एटी नाइन में हमारा उसको जो है गणती यह को बनाए गया और इस कोड में जानते हैं दोस्तों कितने हैं तीस अध्याय हैं कितने हैं दोस्तों तीस अध्याय हैं और तीस अध्याय को हमका अच्छा दस तक पूरा पूरा पढ़ा सकते हैं मतलब बच्छों को सिखा सकते हैं गरती कोड क्या होता है गरती ब्रेल कोड क्या जो को कोई भी डाउट नहीं रहेगा यहां तक हो जाएगा ठीक है तो यह हमारा होता है गणती यह प्रेइल कोड क्या होता हमारा यह होता है कब आया था यह 1989 में जो भारत में आया था भारत में अपनाया था ठीक है और यह क्या है हमारा एन एबी तथा एन आई वी एच ने यूनिसेफ के तत्योधान में जो है एक ब्रियल कोड बना करके तयार किया था ठीक है आप लोग यहां तक समझ गया होंगे अब देखे इसका हमारा क्या है कि इसमें देखे लोवर सेल और अपर सेल कोड ठीक से पढ़ा जा सके ताकि किसी प्रकार की ब्रह्म किस्तिती ना रहे तत्ता संख्याओं को अच्छनों से अलग करके पढ़ा जा सकते दोस्तों इसको इस ढंग से बना गया है कि बच्चों को अगर आप पढ़ाएंगे class 10 तक पूरा बच्चा सीख जाएगा गरती कोड तो वहां से बच्चा कोई वी उसको डाउट नहीं कोई वी कोशन आप दे देंगे तो आराम से कर ले जाएगे आराम से हैंडल कर ले जाएगा ठीक है आप लोग यहां तक समझ गया होंगे अब दे कि जासे जब बच्चा कोई भी चीज होता है अगर आप इसको नार्मली अपने से एंसर दे ले जाएंगे तो भी सही हो जाएगा मतलब आप समझ जाएगा कि बच्चा को जो है सीख रहा है लेकिन सीखने में कुछ है कि इसको बच्चों को कब चाहिए बच्चे को गरित इंधे कब कर सीखना चाहिए है अब देखे आछा होता है कि का जो ब्रेल commerce होताय यह आपuchen को यह एक प्रकार से बहुत कफ अ hit तो अगर क्या होता है कुछ बच्चे होती है इस गंडु से तो डरती है पहले नारमल बज्स सामाने बच्चे तो डरते हैं ठीक है तो आयसे जो दिरिष्ट बाती बच्च्चे होंगी. वह भी डरते हैं तो जब बच्चे को आप गणित को का प्रेल कोड धीरे-धीरे मतलब स्टार्टिंग प्राइम्री लेबल से उनको सिखाने शुरू कर देंगे ठीक है तो वह धीरे-धीरे सीखेंगे और अंद में जाकरके अच्छे से सीख ले जाएंगे तो बच्चे को ब् प्रेंट तक जाते जाते अच्छे से सीख जाएं उमीदा अब लोग समझ गया होंगे दोस्तों यह कोश्चन जादा नहीं है इसलिए वह आगे दो कोश्चन हम डिसकुशन किये दो टॉपिक वह ज्यादा इंप्रेंट है आगे देखें यहाँ पर कि दिरिश्चिबादी प्रेंटों को हल कर सकता है कोई बच्चहोगा। अपने दिमाख में कितना कर सकता है अपने माइंड में कितना कोई क्ष्चन को हल कर सकता है। उसं को करते हैसे मानशिक veil इस प्रकार से आप किसी गणित को रख सकते हैं जैसे कि वो बच्चा क्या करे कि गणित की प्रक्रिया को गणित के जो गणना करता है वो आसानी से कर सकते जैसे कि उसके माइंड में मालिजिये जोड़ने घटाने की एक पिधिया आपसेट कर दीजिये भाग करने के एक पिधिया आपसेट कर दी इस देट अपिसे माझस में बच्चे को गुडा करना सीखना है तो भी बाग करना का इस चैड cash के करेगा एक समय आजाएगा कि बच्चा देरे देरे सीख जाएगा और अपने माइंड से करना सीख जाएगा ठीक है तो यह हमारा क्या होता है द्रिश्चिपादी छात्रों के लिए मांसिक अंगरित मतलब यह सिखाना चाहिए थोड़ा यह लिए व्यव अट-इमिर्टे का मतलब कहता है दोस्तों हमारे जो बिटिरूग्या तो यह बताती है कि किसी बेखत कोई बेखत क्या मैसूस कर रहा है उसके उपर क्या विस्वास होना चाहिए उसके मतलब पूर विस्वास क्या है वह काइसा सोचता है कैसा उसकी थेंगिंग है इसे कर आते हैं अपरित तो दोस्तों यह थोड़ा सा इंपोर्टेंट टॉपिक था अभिरित इसको आप लोग एक बार देख लीजेगा ठीक है तो दोस्तों यह आपका ही टॉपिक बहुत थोड़ा से इंपोर्टेंट था इसलिए थोड़ा वीडियो छोटी है और इसके अगला वाला जो टॉपिक है दोस्तों वह समझ लीजिए इंपोर्टेंट है जानाते हैं सबसे ज्याना इंपोर्टेंट है शाया वाला ऊपको उसको देखना ते बिलकुल मत बूलिएगा दोस्तों और वीडियो को आप लोग करते हैं ठोड़ा सा शेर जरूर कर दीजिएगा दोस्तों तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद मिलते हैं नई वीडियो में तब तक लिए अपना ख्याल लखिए जय हींद बंदे मातर